फ्रेंड्स, आप सभी में से बहुत लोगों का कमेंट आ रहा था कि ज्वाइनिंग इंस्ट्रक्शंस पर एक वीडियो बना दीजिए और क्या-क्या मैं चीज़ें लेकर जानी है और कौन-कौन से चीज़ों को इग्नोर बिल्कुल ही नहीं करना है, नहीं तो वापस आना पड़ेगा। तो चलिए आज की वीडियो उसी पर होगी और बिल्कुल तो लेकर आ चुके हैं सिलेक्टेड कैंडिडेट जो कि अजीत है और झारखंड के रहने वाले हैं भाई। और चलिए तो इनसे हमने बात करने की कोशिश की, ऑलरेडी इन्होंने मैसेज किया था, तो फिर हमने इनसे पूछा आप सभी के लिए कि कि क्या-क्या लेकर जाना है, तो इन्होंने बताया है। हमने पूछा आठ को जाना है, तो बोले हाँ आठ को जाना है। और फिर देखिए मैंने पूछा क्या क्या लेकर जा रहे हो, तो बताया टेंथ का ऑल ओरिजिनल लेकर जा रहे हैं और डॉक्यूमेंट सभी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट चाहिए, पुलिस वेरिफिकेशन चाहिए। और ये तो अजीत का मानना है, मेरा मानना क्या है आप एक बार देख लीजिए। टेंथ का ऑल ओरिजिनल डॉक्यूमेंट चाहिए, आधार आधार है तो आपका आधार चाहिए, पेन है तो पेन चाहिए, सारा चीज़ ओरिजिनल चाहिए। अगर आपकी क्वालिफिकेशन टेंथ ही नहीं बल्कि हायर एजुकेशन आपका ट्वेल्थ है, ट्वेल्थ है तो आप अपना ट्वेल्थ का सारा ओरिजिनल भी लेकर जाइए। ओवरऑल आप मानकर चलिए कि टेंथ ओरिजिनल प्लस में टेंथ ओरिजिनल और ट्वेल्थ ओरिजिनल दोनों चाहिए अगर आप ट्वेल्थ किए हैं तो। और बाकी आधार पैन जो है आपका सब चलेगा। और गाइज बता दूं कि पुलिस वेरिफिकेशन मस्ट है और कोविड नाइन्टीन टेस्ट चाहिए। मैंने इनको बोला कोविड नाइन्टीन टेस्ट भी चलेगा और ये कोविड नाइन्टीन टेस्ट आपका अड़तालीस आवर पहले का होना चाहिए। कितना आवर? अड़तालीस आवर पहले का होना चाहिए। उसके बाद उसके बाद आप जिस स्टेट से रहेंगे उस स्टेट का डोमिसाइल चाहिए। अगर आप फर्जीवाड़ा करते हैं तो इसमें पकड़े जाएंगे, क्योंकि लास्ट टाइम काफ़ी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन अच्छे से होता है और बहुत कुछ ऐसा होता है आपको स्कैन करके पता कर लिया जाएगा अगर आप फर्जीवाड़ा कर रहे हैं तो। जिन लोग अगली वैकेंसी में अगर सोच भी रहे होंगे करने के तो बिल्कुल ही मत कीजिएगा, क्योंकि ऐसा कुछ होने वाला नहीं है। तो ये रही कुछ बातचीत कि कोविड नाइन्टीन टेस्ट से रिलेटेड और बाकी सब। और डेली नीड्स की कुछ मैंने पूछा और कुछ लेकर जाना है, तो फिर भाई ने बताया पैंट्स प्लस में अपना जूता लेकर जाना है। और तो बता दूं कि डेली नीड्स के जो भी वस्तुएं हैं, ब्रश पेस्ट जो भी है अपना लेकर जाना है, कुछ खाने पीने का सामान भी ले लेना है। और मस्ट ये तो हर कोई को पता है कि बिना लिए जाना ही नहीं है, तो पैसा लेकर जाना है। और कि ये डिपेंड अपॉन यू, इन्होंने पच्चीस सौ रुपये लेकर जाएँगे, आप कितना लेकर जा रहे हैं वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। और फिर मैंने उनको बोला जो कि पिछली वैकेंसी में हो रही थी, कुछ इसकी भी हमें शिकायत आई थी, जैसे परिवार के सभी सदस्यों का आधार कार्ड का जीरॉक्स चाहिए, तो हमने इनको बताया और इनको बताया कि तुम्हारा जो है ओरिजिनल चाहिए, जो भी सिलेक्टेड कैंडिडेट है सिलेक्टेड कैंडिडेट का ओरिजिनल आधार चाहिए और परिवार और फैमिली मेंबर्स का जीरॉक्स चाहिए, कितने फैमिली मेंबर्स में कौन-कौन से लोग हैं, क्या हैं, इनको सारी डिटेल चाहती है। अगर नहीं भी लेकर जाते हैं तो उन लोगों का एक वेरिफिकेशन होता है, उन लोगों के थ्रू ये भी एक पुलिस वेरिफिकेशन आता है आपके गांव में, आपके थाने में, और आपके थाने से उन लोगों का भी वेरिफिकेशन होता है उन लोगों के द्वारा। तो ये मायने नहीं रखता है, लेकिन कभी-कभी मांग देते हैं तो हमने इनको बता दिया और बता देता हूँ। बस भाई, तो ओवरऑल हमें अजीत से सिर्फ यही बातचीत रही है। और बता दूं कि क्या-क्या लेकर जाना है लास्टली मैं आपको, तो टेंथ टेंथ ट्वेल्थ, अगर मैं भी आप ट्वेल्थ किए हैं तो सारा डॉक्यूमेंट ओरिजिनल चाहिए, आधार पैन ये सब है तो ले लेना है। आधार तो मस्ट है, आधार अगर नहीं रहेगा तो फॉर्म ही आप नहीं भर पाए होंगे, तो आधार तो बिल्कुल ओरिजिनल लेकर जाना है। और प्लस में बाकी डोमिसाइल छः महीने के पहले का होना चाहिए। आई थिंक अगर इधर का होगा तो और बेस्ट है, लेकिन छः महीने के अंदर का डोमिसाइल चाहिए। और प्लस में डोमिसाइल जो है जेन्युइन चाहिए, अगर आप दूसरे स्टेट से हैं तो दिक्कत आएगी, और दूसरे स्टेट के बनवा कर किए हैं तो दिक्कत, बहुत बड़ी दिक्कत आएगी, अन्यथा आपको जेल भी हो सकता है। और ओवरऑल मैं आपको बात बता दूं कि करना क्या है इसमें, तो आपका तो एक कंप्लीट ये होगा, कंप्लीट कंप्लीट फाइल होगी जिसमें आपके सारे कागजात हैं। तो ओवरऑल आप सेफ्टी के साथ सारे ऑल डॉक्यूमेंट्स ले लेना है, बस without any hesitation, without any tension अपना चलना है। और बाकी जो है खाने पीने का अपना ले लेना है, अच्छे से जुगाड़ कर लेना है। बाकी जैसे ही आपकी जैसे ही आपकी आठ तारीख को मेडिकल प्लस में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन प्लस में जो भी है, अगर आप उसमें सारे स्टेप को पार कर जाते हैं, सारे स्टेप आपको फॉलो करता है, आप उन सारे स्टेप को फॉलो करते हैं, तो फिर आप Indian navy M M R या जो भी थ्रू जिसके जिस वैकेंसी के थ्रू गए हैं तो उस वैकेंसी के हिस्सा हो जाएंगे। और बाकी आपको एक लेटर दिया जाएगा, आई थिंक दो तीन दिन रुकना पड़ता है, उसके बाद आपको एक, नहीं तो सेम डे में भी हो सकता है, आपको एक लेटर दे दिया जाएगा, इतना आपको दे दिया जाएगा, एक से डेढ़ महीने का गैप रहेगा और बोल देगा कि दस से बीस तारीख के बीच में आपको आ जाना है जून में। तो ऐसे ही होती है।
और ओवरऑल बात समझ में आई होगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। और दोस्तों मेरे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, जुड़ना चाहें तो जुड़ सकते हैं। जय हिंद।